हमारी यह जो meditation है हम जो करने जा रहे हैं उसका नाम है forgiveness meditation तो forgiveness meditation हम जब करेंगे आंखें बंद करके करेंगे और इसमें शुरू में हम अपना ध्यान अपने सांस की तरफ लेके जाएंगे और फिर उसके बाद हम करेंगे दो rounds बस्त्रिका के बस्त्रिका के rounds जो होंगे एक बार आप आंके खोल के देख सकते हो उसमें हम हाथों को पहले यहां पे shoulders की तरफ रखेंगे shoulders के पास रखेंगे और फिर एक बार मैं brief कर रहा हूं पूरी meditation स्टार्ट करने से पहले उसमें पहले हम shoulders के पास रखेंगे फिर हम जब A से लेके Z तक की counting के साथ 26 थांस अंदर और बाहर लेने है लेने कैसी हैं जब मैं in बोलूँ गा तो आपने थांस अंदर लेना है और आपके हाथ दोनों ऊपर चले जाएंगे और हाथ उपर जाएंगे और फिर मैं बोलूँगा तो आपके हाथ नीचे आएंगे और मुठियां बंद हो जाएंगी ऐसी करेंगे in B in C ऐसे चलता जाएगा और जब तक Z हो जाएगा उसके बाद हम थोड़ी देर relax करेंगे फिर second round करेंगे जिसमें हम 26 से लेके 1 तक count करेंगे ऐसी सांस दुबारा से 20 लेंगे ठीक है जी उसके बाद हम क्या करेंगे उसके बाद हम एक एक करके सभी body parts को contract करेंगे और डीला चोड़ेंगे ये ये वाले step सेम हैं जैसे हमने C2A meditation में हम करते हैं उसके बाद हम forgiveness पे आएंगे उसके बाद मैं आपको guide करता जाओंगा तीन steps उसके होंगे forgiveness करने के पहले हम दूसरों को forgive करेंगे फिर हम दूसरों से forgiveness मांगेंगे और फिर हम अपने आपको forgive करेंगे. तो ये तीन steps होंगे forgiveness के मैं आपको इसमें guide करता जाओंगा. तो आप अभी हम start करने वाले हैं. सबी लोग अपनी अपनी जगा पे बैठ जाएए और yes, अपनी आँखें close कर लीजिए. अपना ध्यान अपने breathing की तरफ sans की तरफ sans को अंदर आता हुआ और बाहर आता हुआ महसूस करें दीरे दीरे आपके sans की गती regular हो रही है. अपनी आँखें बंद ही रखते हुए अपने हाथ shoulders के पास लेके आएंगे इनकी आवाज के साथ sans अंदर लेके जाएंगे और जब alphabet A से लेके Z तक बुला जाएगा तो सांस बाहर आएगा और हाथ मीचे आएंगे स्टार्ट करेंगे in A in B in C in D in E in F in G in H in I in J in k, in l, in m, in n, in o, in b, in q, in r, in s, in d, in u, in v, in w, in x, in y, in z, relax, अपने हाथों को अपने थाइज पर रखते हुए, अपना ध्यान अपने सांस की तरफ लेके जाएंगे, आपके अंदर एक नई energy generate हुई है, उस energy को feel कीजिए और उस energy का flow feel कीजिए, कैसे वो आपकी body में से energy flow कर रही है, हाँठे बंध रखते हुए, दूसरे बस्तरिका के राउंड के लिए, अपने हाथ अपने शोल्डर के पास लिके आएंगे, इनकी आवाज के साथ सांस लेंगे, हाथ उपर जाएंगे और जैसे नमबर बुला जाएगा 26 से लेके 1 तक आपका सांस बाहर आएगा और हाथ नीचे आएंगे स्टार्ट करेंगे in 26, in 25, in 24, in 23, in 22, in 21, in 20, in 19, in 18, in 17, in 16, in 15, in 14, in 13, in 12, in 11, in 10, in 9, in 8, in 7, in 6, in 5, in 4, in 3, in 2, in 1, relax, अपने हाथों को अपने थाइज पर रख लीजिए, अपना ध्यान अपने सांस की तरफ, आपकी बोडी में जो एक नई एनर्जी जिनरेट हुई है, अपना ध्यान उस एनर्जी की तरफ लेके जाएए, पूरा ध्यान अपनी ब्रीधिंग की तरफ, आँखें बंद ही रखते हुए, हम एक एक करके बोडी पार्ट को कंट्रेक्ट करना स्टार्ट करेंगे, माथे की मसल्स को कंट्रेक्ट करेंगे, फेस की मसल्स को कंट्रेक्ट करेंगे, आइस को पूरे जोर से बंद करेंगे, दांतों को पूरे जोर से बंद करेंगे, हाथों की जोर से मुठ्खियां मनाएंगे Leg muscles पैरों की muscles उंगलियां पैरों की जोर से जोर से Relax ढीला छोड़ देंगे Forehead Eyes Face सबको Relax छोड़ देंगे हाथों को पैरों को एक बार फैर से करेंगे माथे की muscles को contract करते हुए Eyes को contract करते हुए Face को, dantों को, हाथों को टांगों को, पैरों को पूरे जोर से contract करते हुए Contract Relax Relax डीला छोड़ दीजिए माथे को, eyes को Face को हाथों को पैरों को डीला छोड़ दीजिए Last time माथे पे contract करते हुए eyes को contract करते हुए Face को, teeth को पैरों को, सबको डीला छोड़ दीजिए माथे को, eyes को Face को हाथों को पैरों को सबको डीला छोड़ दीजिए अपने चेहरे पे एक हलकी सी स्माइल रखिए हलकी सी मुस्कुराहट अपनी आँखें बंद ही रखते हुए अपना ध्यान उन सब लोगों की तरफ लेके जाएए जिनों ने कभी न कभी आपको कुछ बुरा बोला हूँ जिनोंने आपके साथ कुछ बुरा किया हूँ जिनको आप सोचते हों के उनको जो करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया अभी तक जिन लोगों के साथ आपके रिलेशनशिप्स अच्छे नहीं चल रहे हैं जिनोंने आपके साथ कुछ अच्छा ना किया हूँ उन सब की तरफ अपना ध्यान लेके जाएए और आज उन सब लोगों को आप माफ कर दें आप उनको माफ करते जा रहे हो और आप बड़े होते जा रहे हो जैसे आप किसी को माफ करते हो आप आपका मन आपकी एनर्जी इंक्रीज होती है उन सब लोगों को माफ कर दीजिए और विजू लाइद कीजिए जैसे आप उन सब लोगों को गले लगा रहे हो आपने उन सब लोगों को माफ कर दिया जैसे उन्होंने कभी आपके साथ कुछ बुरा नहीं किया हो वो सब लोगो खुश हैं और आप उनको ब्लेसिंग्स दे रहे हो अपनी आँखें बंद ही रखते हुए अपना ध्यान उन लोगों की तरफ लेके जाईए जिनके साथ आपने कभी बुरा किया हो जिनको आपने कभी बुरा बोला हो कभी आपने अपनी रिस्पोंसिबिल्टी उनके प्रती पूरी तरह से अच्छी तरह से ना निभाई हो वो आपके फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं आपके कुलीग्स हो सकते हैं सोसाइटी के मेंबर्स हो सकते हैं उन सबी लोगों से आप किशमा मांग लीजिये, सोरी मांग लीजिये आप उन से सोरी फील कर रहे हैं और वो आपको माफ कर रहे हैं आप उनको गले लगा रहे हो और वो कुशी के साथ आपको गले लगा रहे हैं अपनी आँखें बंद ही रखते हुए अपना ध्यान उन तिच्वेशन की तरफ लेके जाएए जब आप खुद कुछ करना चाहते थे बट आप वो नहीं कर पाई एक गिल्ट आपके अंदर है कि आप खुद ये काम क्यूं नहीं कर पाई आप उस गिल्ट के लिए अपने आपको माफ कर दीजीए अभी तक जो भी आप काम नहीं कर पाई किसी को कुछ बोल नहीं पाई उस सब के लिए अपने आपको माफ कर दीजीए आपको पुद आत्सितके काम कर पाईा कि पूला है कि अंदर से खाली हो चुके हो बिल्कुल रिलाक्स सब लोगों ने आपको माफ कर दिया है आपने सब लोगों को माफ कर दिया है अपने अपने आपको माफ कर दिया है अपना ध्यान अपने सांस की तरफ लेके जाएंगे और सांस की गत्थी को महसूस करेंगे अपने सांस की तरफ लोगों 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 की तरफ एक दीरे दीरे एक से लेके पांच की काउंटिंग के साथ आप अपने वापिस नॉर्मल लेवल प्याएंगे एक, दो, तीन, अपनी स्राउंडिंग्स के प्रती अवेर होते हुए, 4, 5, दीरे-दीरे करके अपने हाथों की उंग्लियों को हिलाना स्टार्ट करेंगे और अपने दोनों हाथों को एक साथ लेके आते हुए रब करना स्टार्ट करेंगे जैसे हाथ तोड़े गरम हो जाएं, उनको अपने आइज पे रखते हुए आइस को खोल सकते हैं कैसे है आपका मन? आप चैट बुक्स में लिख सकते हैं कैसे आप मेडिटेशन कर पाए और अभी आप कैसे फील कर रहे हैं? आप चैट बुक्स में लिख सकते हैं के वेरी काम एंद पीस फ्रॉम रावत जी फिलिंग वेरी काम एंद रिलाक्ष मी साजीट काम एंद रिलाक्ष की तेंक यू तो आज हम इस नए साल के फर्स्ट दे पे जैसे हम सबको vouchers करते हैं तो जो लोग अभी आपके मन में आएं जिनों ने हमने जिनको अभी माफ कर चुके हैं तो उनको हम जैसे बाकी लोगों को wishes बेढ़ते हैं तो वैसे हम उनको wishes बेढ़ेंगे message करेंगे और जो जो भी लोग अभी हमारे meditation के time हमारे मन में आ रहे थे जिनको हमने sorry बोलना था उनको भी हम messages करेंगी आप उनको detailed message भी लिख सकते हो या फिर आप उनको simple happy new year का message लिख के बेज सकते हो उसके बाद जैसे ही आपकी उनके साथ बात होती है तो इस साल आपने वो जो भी आपके पिछले साल के जो भी strains से relationship में उनको इस साल में सबसे आज का first day इसी लिए रखना है कि उसको सब strains को खतम करना है तो वो strains इसलिए हो सकते हैं जब आप किसी ने आपके साथ बुरा किया हो या वो इसलिए भी हो सकते हैं जब आपको पता हो कि आपने किसी के साथ कुछ बुरा किया है या फिर एक strain ऐसा भी होता है जो हमारा personal अपने प्रती होता है जिसमें हम कुछ खुद से करना चाते हैं बट वो हम कर नहीं पाते हैं तो वो self आज करना है अभी भी आप एक list बना सकते हो या simple एक जो message है वो forward कर सकते हो उनको ओके श्रीकांत still having sensations of pain तो ये दिरे दिरे करके श्रीकांत ये निकलती है ये अंदर जो कोई depth वाला pain होता है तो ये दिरे दिरे करके निकलता है ओके तो ये forgiveness meditation हमने की अभी हम एक और चीज़ है तो जैसे new year resolution हर कोई रखता है तो आपने एक resolution आज decide करना है तो उस resolution के parts जो होंगे उसमें तीन parts हम रखेंगे एक रखेंगे health से related health से related आप क्या सोचते हो के 2021 के end तक आपकी health का level क्या होना चाहिए उसमें आप exercise involved कर सकते हो yoga involved कर सकते हो आपने weight decrease करना है तो उतना weight आप exact आपने रखना है कि कितना weight आपका होना चाहिए exact आपकी health की status क्या होनी चाहिए एक पहला होगा आपके health और mind से related second होगा आपके relationship से related कि आपके relationships दूसरों के साथ आपके family members के साथ कैसे होने चाहिए till the end of the year और third आपका होगा आपकी professional success से related तो आपने कुछ एक business में कोई point achieve करना है आपने कोई income का particular criteria रखना है कि इतने तक मेरी income होनी चाहिए तो exactly आपका जो भी resolution होगा जो भी आपका aim होगा जो इसको हम बोलते है mission statement जो भी आपकी mission statement होगी वो exactly defined होनी जाहिए कि for example कि मैं मेरा weight जो है 60 kg या 70 kg होगा मैं रोज 100 push-ups करूँगा और अगर आपका health से related यह है और आपको सब लोग सब लोगों आपको आपके family members के साथ आप time spend करेंगे या आप उनको उनके साथ अपनी एक personal bonding increase करेंगे तो exactly आप जितना भी इसको जादा से जादा define कर सकते हो उतना आप इसको define करेंगे और आप इसको लिखेंगे copy pen उठाके इन तीनों health से related आपके relationship से related और आपके professional success से related आप इनको exactly लिखेंगे आपकी दूसरी पहली assignment थी कि आपने सब लोगों को messages बेजनी है जितने लोगों के साथ भी आपके relationship आप सोचने और strained है secondly आपने ये आपकी mission statement जो है तीन तरह से लिखनी है और third task आज की आपकी होगी smile तो आपने सब को smile करना है पहले अभी आप अपने mirror में अपनी तरफ smile करोगे अभी एक सबी लोग smile कीजिए अच्छी सी smile तो आपने आज पूरा दिन जो है smile करते रहना है mirror में देखके भी और जो भी कोई आपको मिलेगा उसको देखके भी वो बोलते हैं कि make it, fake it, sorry fake it till you make it तो जब तक आपकी natural smile नहीं आती है तब तक आपने इसको fake करते रहना है दीरे दीरे करके जैसे आप fake भी करते रहोगे तो दीरे दीरे करके meditation के साथ और time के साथ वो natural smile निकल के आने लग जाएगी आज की तीन assignments हैं पहली आपने सब लोगों को messages भेजनी है जिन लोगों के साथ आपकी relationships strained रहे और उनके साथ फिर जैसे आप ठीक समझो phone पे भी बात कर सकते हो detailed messages भी भेज सकते हो second आपने mission statement लिखनी है जिसमें आपका health goals रहेंगे आपके mind goals health and mind goals रहेंगे second आपके family के family या friends के साथ relationship से related goals रहेंगे missions रहेंगे और तीसरा आपके professional mission रहेंगे और third आपके assignment smile से related इस सबका हम शाम को साथ बजे अभी जैसे अभी साथ बजे हम इसका एक review आप group में डालेंगे कि आपकी इन तीनों से related progress कैसे रही और फिर आपकी जो mission statement होगी आज की हम उसको थोड़ा सा change करेंगे कल morning में हम देखेंगे वो कैसे है और हम जो c2 a meditation करेंगे उसमें हम उसको incorporate करेंगे ठीक है जी कि अभी ये session आप अपने questions पूछ सकते हो जिसको कोई भी से related doubt है assignment से related वो chat में अपने questions डाल सकते हैं या आप unmute भी कर सकते हो सर गुड मॉनिंग जी एपी नीजर आज c2 a meditation हम लोग करेंगे आज c2 a आज actual में हमारी वो हो गई है तो c2 a भी हम कर सकते हैं यह सब हमारे पास time है हमारे पास च्छे बज़के दस मिनिट हुए है कुछ time है हमारे पास c2 a meditation करने के लिए बट मुझे लगता है तैंक यू और कोई किसी का question हो तो हम जिनके मन में कुछ अपनी new year statement को लेके है तो वो अपनी new year statement शेयर कर सकते हैं अभी सब लोगों के साथ तो यह भी एक टेक्नीक है जिसमें आप जो भी कुछ करना चाहते हो वो ज़्यादा से ज्यादा लोगों को बता दो तो उसको पास्ट तो उससे क्या होता है आपकी एक foundation बन जाती है उसको एक social pressure या एक बन जाता है कि आप यह काम करने वाले हो वो आपको प्रेश्राइज होते हैं आप तो वो कर पाते हैं एक बार अगर आपको खुद की तरफ ही हो अपनी तरफ ही वो limited हो कि मैंने यह काम करना है तो वो करता है वो चीज को continue करने में तो कोई भी अपनी जो श्रीकांत जी आप अपने आपको अन्म्यूट कर सकते हो और अजी आपकी क्या statement है आप क्या करना जाते हो क्या resolution है आपका new year में क्या आपकी मेरा वेट सेवंटित्री केज़स है मेरा इडल वेट जो अना है 59 अहां सो मैं सो लिए 63 केज़स तक आने के लिए मैं यह यह मैं हो जो मैं पॉजिवटीष पाया है वो तोड़े लोगों को शेयर करना चाहता है वो मेरे पॉजिवटा इस प्यूजिवटी बड़ना चाहता है आप वो अब्ड़ना में आप अबड़ना जाता है वो पॉजिवटी पे लिए टो क्यों तो मैं बड़ना चाहताह है वो प्रॉजिवटीद्ट्री में मैंने कोर्स रिजिस्टर किया है मिशिन लेर्निंग एंड एमे इसमें उसका कोर्स का मैक्सिमम ओड़्पुट लेके और मेरे केरियर में चेंजिस लाना चाहता तो वो है तेंक्यू ग्रेट ग्रेट तो अभी जैसे अपने श्रीकान जी बड़े अच्छे इस दंक से बताया तो ऐसे ही सब लोग अपने तीनों कैटेगरीज में जितना ज़्यादा आप डिफाइन कर पाएं exactly आपको क्या करने है कितने आपको अगर आपका रणिंग का है कि आपने रणिंग करने है तो आपने का stamina होना चाहिए अगर आपने push-ups करने है तो कितने होने चाहिए अगर आपका weight decrease करने का है तो कितने weight decrease होना चाहिए अगर आपका ऐसी जो भी जितना ज़्यादा आप define कर पाओगे relationships में भी और professional success में भी कि आपका level exactly यह होना चाहिए तो आपकी company में इतने लोग होने चाहिए इतनी बड़ी आपकी company होने चाहिए तो वो सब आप exactly ऐसी define करेंगे और आप उसको लिखेंगे ठीक है जी फिर हम इस पे काम करेंगे और जैसे आप इसको लिख लोगे हम इसको और कैसे define करना है टाइम निकाल के इसको लिखना है और एक और एक आपने जो वो messages जिनको बेजने हैं सबकी list बना के सबको message भेज देने हैं और शाम को 7 बजे हम उसका भी review करेंगे और एक आपका जो smile वाला है वो आपने करना है और अभी एक technique हम जो पिछले 3-4 दिन से discuss कर रहे हैं वो है नींद से related sound sleep क्योंकि अगर नींद आपकी proper आपकी होती है तब ही आप दिन में अच्छा काम कर सकते हो तो वो एक जो technique जो पिछले दिनों से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं कितने participants कर रहे हैं जो नींद वाली technique है अबानी जी, रावत जी अबानी जी आपका क्या experience रहा फिर हम वो technique दुबारा से discuss करेंगी Sir मैं आभी तक जो है 12 भी count नहीं कर पाया हूँ तो आप नींद में चले जाते हो ग्रेट रावत जी आपका कैसे रहा मौनिंग रावत जी अच्छा था, मैं रिकॉल कता हूँ लास्टे का तो दुबारा से भूली जब रिकॉल करते हो जब रिकॉल करते हो अच्छा जा रहा है और भी कोई किसी ने ट्राइ कोई कर नहीं है श्रीकान 3 फिर 10 o'clock, 10 p.m. ऐसा रिपीटेड मोड़ अच्छा त्री टेम्स करते हैं कि सोना आ जाते हैं सोना आ जाता है बट मतलब हमारा एक एम वही है कि उसमें नेंद आ जाए पर और डेम्स करते हैं तो वह तो हो रहा है तो अभी जो लोग अभी मैं दुबारा से वह टेकनीक डिसकस करता हूं क्योंकि उस टेकनीक का में मोटीव हमारा एक तो नेंद है एक रिकॉलिंग पावर को इंक्रीज करना है तो नेंद सबको नेंद में जा रहे हैं वह टेकनीक करते करते तो इसका मतलब वह काम कर रही है और recalling उससे दीरे-दीरे करके आपकी increase होती रहेगी और जो लोग अभी जैसे अबानी जी 12 पे पहुंचे है श्रीकान जी 24 पे पहुंचे है तो दीरे-दीरे करके आप 48 पे भी पहुंचोगे तो यह टेक्नीक है क्या इसमें हम अपना पतंजली जी ने भी start किये तो क्या यह करना जरूरी है, सर जी नीन्ड तो आ जाती है, तो क्या यह करना जरूरी है? हाँ, पुकर शिव्त भॐश्ची यैस आप तब भी कर सकते हो क्या नीन्द के भी हमआरे levels होते हैं ऐक deep sleep होती है, एक हमारी जो वो deep नहीं होती है, तो जो हमारी deep sleep होती है उसको rapid eye movements भी बोलती है RPM sleep होती है वो आपकी अच्छी sleep quality होती है उसमें जब आप ज़्यादा time deep sleep में रहते हो तो आप ज़्यादा relaxed feel करते हो ज़्यादा energetic feel करते हो तो इसलिए आपको ये technique आपको help करेगी और इसके लिए आपको कुछ extra efforts करने भी नहीं है कुछ time भी आपको नहीं लगना है जादा तो actual में हम करते क्या है कि हम अपनी जैसे planning day की करते हैं वैसी हम अपनी need की planning करनी start करते हैं इस technique में हम क्या करते हैं कि पहली बात तो ये है कि आप जो आपके सोने से सोने का time है like मान लीजिए कि 10 बजे का time है तो पहला step तो ये है कि आप उसको एक regularity में लेकिया ये ऐसे मत कीजिए कि एक दिन 9 बजे सो रहे हो और एक दिन 12 बजे सो रहे हो क्यूंकि अगर आपका एक time रहेगा कि 9 से 10 बजे के बीच में सोना है और सुबा 5 से 6 बजे के बीच में उठना है तो वो आपका regular रहेगा या 4 से 5 बजे के बीच में उठना है तो वो एक body का circadian rhythm होता है biological clock होता है तो body अपने आप उसको adapt कर लेती है और वो body relax रहती है क्योंकि otherwise जब आप उस circadian rhythm को बार-बार change करते हो तो हमारे अंदर से stress hormones release होते हैं तो वो आपकी जो efficiency भी decrease करते हैं और आपका जो है stress level भी उसके साथ बढ़ जाता है तो इसलिए एक तो सबसे पहले time आप उसको रखी regulate कीजिए sleep को और second क्या है कि sleep से पहले उसकी तियारी कीजिए sleep में जाने की क्योंकि हम दिन की तियारी करते हैं बटा हमारी जिंदगी का one third time या one fourth time नीन्द में गुजरता है और नीन्द की हम planning नहीं करते हैं और नीन्द ही define करते है कि हमारा दिन कैसे रहेगा हम कितने energetic रहेंगे और कितने हम काम करता हैंगे तो नीन्द के लिए क्या है कि जो नीन्द से एक घंटा पहले का time है वो बड़ा crucial time होता है उस time में आप कोई भी negative information मतलब कोई news मत देखिए कोई horror movies मत देखिए whatsapp मत देखिए क्योंकि आजकल ये सभी यो sources हैं ये negative information के sources हैं और negative के साथ-साथ इसमें information जो है वो आपका कोई control नहीं होता information पे आप positive information लेनी चाहते हो बट whatsapp पे कोई negative message आ गया आप कुछ और देखना चाहते हो बट वो TV पे एकदम से आप serial में कोई advertisement ऐसी आगी जिसने आपके mind को distract कर दिया या कोई scene ऐसा आ गया तो इसलिए television नहीं देखना आपने mobile नहीं देखना और आपने जो है कुछ horror movies या कुछ ऐसे कुछ नहीं देखना उससे बिले और आप कर क्या सकते हो एक गंटा सोने से एक गंटा पेले आप कोई music सुन सकते हो आप कोई motivational चीज सुन सकते हो कोई books पढ़ सकते हो अपनी family के साथ time spend कर सकते हो और अगर आप student हैं तो वो time revision के लिए बहुत अच्छा है तो आप उसमें revision कर सकते हो तो ये कुछ आपने करना है ये हो गया नींद से एक घंटे पेले आपने क्या चीजें करनी है और क्या चीजें नहीं करनी है उसके बाद हो गया नींद की तियारी तो जब आपने सोने के लिए जाना है उससे पेले आपकी तियारी होनी चाहिए आपने अपना bed clean करना है तो ऐसे नहीं होना चाहिए कि बेड पे वैसी समान बिखरा हुआ है और आप सोने चलेगे क्योंकि जैसे आप वो बेड क्लीन करते हो तो आपका माइंड उस सिचुएशन में चला जाता है कि आप अभी सोने की त्यारी कर रहे हो तो माइंड भी अपने आप दीरे-दीरे जैसे आप अपनी फिजिकली कमरा साफ कर रहे हो या बेड साफ कर रहे हो दीरे-दीरे माइंड भी अपने आपको सबकोंशियसली क्लीन करना स्टार्ट कर देता है वो अपने आप जो बंद कर सकते हो और अगर आपके family members हैं आप अभी उसको किसी ना किसी reason से बंद नहीं कर सकते हैं तो आप एक eye shade use कर सकते हो और एक कपड़ा बांद सकते हो आँखों के उपर जिससे आपकी जो है light कम जाए सोते हुए अंदर आँखों के बीच में light कम जाए और फिर आप एक music हलका सा music चला सकते हो सोते वक्त आप एक fragrance को ही add कर सकते हो room में कुछ आजकल essential oils आते हैं तो वो आप use कर सकते हो कुछ और निल काइन कुछ भी fragrance या room freshener हलका सा वो यूज कर सकते हो जिससे आपकी fragrance भी room की अच्छी बनी रही तो आजकल जैसे सरदी के दिन हैं तो कुछ लोग जैसे heaters यूज करते हैं तो उसमें भी आप ऐसा heater like वो कई बार बहुत ज्यादा dryness हो जाती है उससे तो उसके लिए आप या तो उसको इस धंग से यूज कीजिए कि जैसे oil heaters हैं उनसे dryness कम होती है बट जो हमारे blowers हैं उनसे dryness ज्यादा होती है तो उसको dryness ज्यादा ना हो उसके लिए आप एक अलग से थोड़ा water कमरे में रख सकते हो तो वो moisturize करता रहते हैं तो इस डंसे आपने सारे अपना surroundings की जो त्यारी करनी है नी रिवर्स में जाना है और सोचना है like recall करना है कि आपने पिछले like अगर आप 10 बजे सोने के लिए जा रहे हो तो आपने 10 बजे से लेके 9 बजे तक last क्या किया like आपने कोई book पड़ी तो जस्त आप यह देख सकते हो कि अच्छा book में यह chapters पड़े तो 9 बजे से लेके 8 बजे तक क्या किया 9 बजे से 8 बजे तक मान लीजिए आपने डिनर किया तो आप थोड़ा सा यह सोच सकते हो कि डिनर में आपने कौन सी डिशिस काई क्या उत्में बना हुआ था किन किन के साथ पैट के डिनर किया 3-4 सेकड़ तो 9 बजे से 10 से 9 बजे ऐ介ए पिर 9 बजे से 9 के बीच आघे फिर 9 से 8 फिर अगर आपने लंच किया चाते 3 बजे की बीचिने तो आपने लंच में क्या किया लंच वी क्या खाया तो ऐसे करके रिकॉल करने कि उसको कोशिष कर निय। ऐसे करके वापिस मतलब उल्टा जाना है आपने जब आप सो रहे हो उससे एक गंटा पहले फिर उससे एक गंटा पहले तो ऐसे करके हमारा एम रहेगा 48 आर्स बैक जानेगा मतलब दो दिन पहले तक आपने क्या क्या किया तो mostly शुरू में आप इतना recall नहीं कर पाओगे जैसे अब आणी जी ने बताया कि वो 12 तक पहुच पा रहे हैं श्री कांट जी 24 तक पहुच पा रहे हैं तो ऐसे बट उससे होगा क्या कि आपका माइंड दीरे एक depth में जाता जाएगा एक deep level में आप जाते जाओगे उस दीरे होती है तो एक तरफ से ये आपको sleep increase करने में help करेगा secondly same time पे इससे आपको आपकी recalling power increase होगी क्योंकि हमारे मन में सब कुछ पर रहता है 24 गंटे का ही नहीं वो हमारे जितने भी हैं सालों का हमारे पास सब कुछ पढ़ा होता है क्योंकि कई बार आपने देखा होगा किसी movie क आपने कुछ आप याद करते हो आपको पूरा याद आ जाता है movie का scene भी याद आ जाता है उसमें कौन सा character था वो भी याद आ जाता है चाहे वो movie आपने 10 साल पहले देखी हो बट कई बार आपको 10 मिनट पहले वाली चीज भी याद नहीं होती है तो हमारे mind में actual में रहता mind out कर सकते हैं तो यह technique एक तरह से आपके mind का catalog बनाने का काम करती है तो यह आपके brain में organize करती है जो भी आपकी information है उसको धीरे-दीरे करके आपके brain को यह catalog बनाने की आदत बढ़ जाती है और इससे आपकी फिर recalling part जो है बहुत ज्यादा increase हो जाती है तो thirdly यह technique के साथ आपक planning जो है day की वो better हो जाती है ठीक है जी तो यह technique हम साथ साथ में यह follow करेंगे कि इसके लिए आपको कुछ extra time नहीं निकलना आपको bed में लेटके उसके बाद ही यह technique करनी है और फिर हम इसकी follow up भी लेते रहेंगे आने वाले दिनों में कि आपको क्या फायदा मिल रहा है अभी कि किसी के इस technique से related कुछ doubts हों या in general भी कोई doubts हों तो वो पूछ सकते है otherwise फिर हम इस session को आज के session को close करेंगे यह technique कर सकते है नहां नॉर्मल आर्ज में आप कर सकते हो बट ज्यादा effective नेस इसकी रात को रहती है नॉर्मल अपर रिटेंशन लेका आपने बोला जो का तो वह वह भी आप कर सकते हो बट आप उसको अन मतलब एक बार extra कर सकते हो यह लगा लीजिया कि बार बार मत की दियो चुंकि फिर वो अगर आप बार-बार करते रहोगे तो वही चीज़ें रिपीत होती जाएंगे ज्यादा गैप नहीं होगा जादा गया आप नहीं है जो आपने रिकॉल करने है अगर आप अट लीस्ट बारा गंटे बाद करोगे तो वह बारा गंटे का टाइम तो अगा और किसी का कोई डाउट या कोई सुजेशिन या कोई फीडबेक यहां जी हलो फिर से रिपीट करना है कि आँटे त्वल तक हम रिकाल करते हैं फिर से वी हाव तो कम बैक आप नहीं आपको बैक नहीं आना है लाइक अगर आपको फोटी एट आर बैक तक जाना है पीछे जाना है 48 hours पीछे जाना है में आजाएगा वी हाव तो कम बैक अगें तो तो दा तो दा सिटुएशन आप सिटुएशन आप तो आपको पता चलेगा कि मुस्ली आप करते करते ही स्लीप में चले जाते हो अचा अभी एक मुहमद जी ने पूछा है कि कैन यू एक्स्प्लेन अबाउट अलफा बिटा गामा स्टेट फ मेडिटेशन यस तो मुहमद जी यह अलफा बिटा यह जो हैं स्टेट फ मेडिटेशन होती हैं बिलकुल एक्चल में यह माइंड की वेव्ज हैं जिनके नाम है अलफा बिटा गामा डेल्टा एक्चल में क्या होता है कि जैसे हमारी ECG होती है हमारे हाट की हमने सब किसी ने सुना होता है कि हाट पे एक हम मशीन लगाते हैं और इससे एक ECG की रिपोर्ट निकलती है वो ECG की रिपोर्ट में इलेक्ट्रोनिक वेव्ज होती है जो हमारे हाट में चल रही है उसकी वेवर रिकोर्डिंग होती है ऐसी हमारे ब्रेन पे अगर हम इंस्ट्रूमेंट्स लगाएं उसको EEG बोलती है तो उसमें वो ब्रेन की वेव्ज को रिकोर्ड करता है उसको EEG electro encephalogram होती है तो वो वाली waves जो होती है उसमें different waves होती है alpha, beta, gamma, delta और अभी जैसे हम activity वाली state में है उसमें वो beta waves होती है वो थोड़ी तेज चलती है तो उसके बाद जब हम deep sleep में होती है तब वो delta waves होती है वो बड़ी दीरी धीमी होती है बट उसमें होता क्या है कि delta waves के time पे हमारा अपने mind पे control नहीं रहता तो हम dreams में चले जाते हैं तो वो हम उसको regulate नहीं कर पाते अपने mind को, अपने thoughts को उस time पे नीन में बट alpha state जो है वो beach वाली state है जिसमें हम, हमारा mind पूरा relax होता है और साथ ही साथ हम उसको control भी कर सकते हैं तो ये meditation की state है ये सबसे healthy state मानी जाती है और इसको हम utilize कर सकते हैं अपने subconscious thoughts को change करने के लिए मान लीजिया कई बार आपने देखाओगा कि बीना किसी reason से आपके conscious mind में कोई reason नहीं होता बट आप किसी दिन अच्छा फील कर रहे होते हो बट किसी दिन बुरा फील कर रहे होते हो किसी दिन कुछ ना कुछ अंदर से आपके अंदर डर होता है आपको reason नहीं बता होता बट वो डर होता है वो actual में subconscious mind का डर होता है तो वो subconscious mind जो है हमारा उसको clean करने के लिए alpha state होती है तो alpha state meditation की state बोला जाता है जब हम C to A meditation करते हैं तो जो A state हमारी आती है पहले हम C state में जाते हैं फिर B में जाते हैं फिर A में जाते हैं तो जब A में हम पहुंच जाते हैं वो alpha state होती है उसमें हम अपने mind को clean करते हैं अब subconscious mind को हम clean करते हैं. तो जैसे जैसे हम कल को जैसे C to A meditation करेंगे तो जो A वाली state में आपकी mind की situation होगी वो alpha level की situation होती है, alpha level की meditation होती है. ये बूल सकते हो. अचा मिनाख्षी जी अगर नींद प्रोपर आती हो तो भी ये करना है क्या? हाँ आप ये नींद की quality में आपका add-on करेगा definitely आप साथ में नींद की quality के लिए आप अपने bands आते हैं जैसे आजकल health bands होते हैं या smart watches होती हैं वो आप उसका भी use कर सकते हैं उसको पहन के सो सकते हो आपको रात को सोते हुए बाकी gadgets जो हैं आपके phone है उसको आपको अपने पास नहीं रखना जाहिए उसको दूर रखना जाहिए या airplane mode पे लगाना चाहिए wifi भी बंद कर देना चाहिए तो radiations भी कम से कम होनी चाहिए बट आप smart watch यूज कर सकते हो कि उसमें as it is अपनी radiations नहीं होती तो उसको smart watch या smart band आप यूज कर सकते हो उससे आपको quality उसमें scoring भी होती है तो वो पूरी accurate तो नहीं बट almost accurate होती है तो उससे वो दीरे-दीरे करके आप tracking कर सकते हो अपनी sleep की कि आपकी कितने गंटे आप सोई, कितने गंटे आप उसका sleep score क्या रहा तो उससे वो निकालता है वो even deep sleep और आपकी जो दूसरी non deep sleep है उसमें भी differentiate करता है तो वो दीरे-दीरे करके आप देख सकते हो कि आपका sleep score जो है वो कैसे improve हो रहा है या come हो रहा है बट उसमें ये रहता है कि आपको daily आपको वो weekly score का total करके compare करना होता है क्योंकि daily का कोई फायदा नहीं है आज का score वो 90 हो सकता है कल का score कम भी हो सकते है बट आपको एक week का score total करना है और फिर next week से उसको compare करना है और जैसे आप ये techniques improve करोगे यूज करोगे तो आप दीरे-दीरे करके इसको आपका जो sleep score है वो अच्छा होता जाएगा लाइक sleep quality जो है आपकी अच्छी होती जाएगी तो रकेश जी पुछ रहे हैं how to decrease stress in daily life तो जैसे रकेश जी हमने अभी एक किया है अपनी meditation किया आज forgiveness वाली तो उसमें हम क्योंकि stress के कई reasons होते हैं stress आपके health issues के कारण हो सकता है आपके mental issues के कारण हो सकता है और आपके professional life से related हो सकता है तो उन सब पर हमें काम करना होगा और जैसे हमने अभी आज relationships वाली forgiveness meditation की और जो हमारी activities हैं जैसे आपको करोगे तो एक तरह का stress आपका decrease होगा और कल जैसे हम C2A meditation करेंगे उसमें हम खुद का mind relax करेंगे तो उस तरह का stress हम decrease करेंगे तो ऐसे करके दीरे दीरे आपकी efficiency बढ़ती जाती है और आपकी cop-up करने की power बढ़ती जाती है तो उससे आपका stress अपने आप reduce होने लगता है अभी कोई और किसी का question हो तो वो आपने आपको जल्दी से पांच मिनिट हम और ज्यादा से ज्यादा लगा सकते है अगर किसी का कोई question है जी जी आप गामा meditation के बारे में बोला नहीं आप बोले ले आलफा बोले बीटा बोले और डेल्टा और गामा डेल्टा और गामा दोनों जो है वो sleep की ही है तो येस वो sleep वाली है बिटा जो है वो हमारी normal day-to-day life वाली जो अभी हम state में जी state में वो बिटा state है तो अलफा state जो होती है वो बीच वाली state होती है ना तो वो deep meditation की sleep state होती है ना वो full activity की state होती है वो बीच वाली state होती है उसको हम alpha state होती है उसमें माइंड पूरा रिलाक्स होता है बट वो हमारे कंट्रोल में होता है जैसे अभी आपने देखा होगा कि काफी लोग बोलते हैं जब हम C2A meditation भी करते हैं या कुछ और योग निद्रा कुछ तरह की meditation है उसमें जब हम जाते हैं आपको लगता है कि आप सो गई बट जब आपको बोला जाता है कि आप यह करो आप साथ में इंस्रक्शन भी फोलो कर रहे होते हो या आप कुछ ना कुछ activity भी कर रहे होते हो आपको लगता है कि आप sleep में हो क्यूंकि आपको relaxation जो है वो sleep जितनी या sleep से भी ज्यादा मिलती है but आपको जो है still आप अपने आपको control में होते हो आप अपने thinking patterns को control कर सकते हो या अपने आपको heal कर सकते हो situation में thank you sir thank you okay Ayushman मुहमद जी और Ayushman का दोनों का एक almost same ही question है तो वो बुच रहे है technique for alpha state technique for alpha state C2A meditation है तो C2A meditation के steps Ayushman कुछ नहीं है Ayushman जी C2A meditation हम कल करेंगे actual में आज हमने C2A meditation नहीं की थी आज हमने forgiveness meditation की थी तो C2A meditation हम कल करेंगे कल meditation से पहले मैं आपको वो सारे steps जो है दुबारा से ब्रीफ करूँगा और फिर जैसे आप जिस टाइम पर करोगे तो उस टाइम पर मैं आपको guide भी करूँगा तो इसलिए वो कल morning 5.30 जो है हम ये session रखेंगे कल morning आपको आपको कर सकते हो C2A meditation कोई बात नहीं आज आपने नहीं भी की तो भी आप कल से कर सकते हो ठीक है जी फिर हम आज का session close करते हैं यहीं ते तो आपने जो आपकी तीन आपकी assignments हैं पहली assignment अप जल्दी से कोई मेरे को बता दे एक बार शिवतोष जी आप बताएंगे क्या क्या करना है आपको आज तीन assignments unmute unmute नहीं हुए अभी आप unmute कर लीजी अभी आपकी आपकी पर जिनके बारे मैंने गरत बोला या कभी गरत सोचा था तो उनको message भीजना है उनको मतलब उनसे उनको ने साल पे उनसे बात करनी यह फोन पे जी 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 बहुए और अपने हेल्थ पे काम करना सर मेरा पेट निकल गया और दाड़ी होगर थोड़ी वाइट हो जाएं इसको मलबूत करना सर कि मेरा कितना इंकम ग्रोथ करना सर इतीन असाइंडमेंट पर काम करना सर इस एक्चल में पहली असाइंडमेंट बिल्कुल आपने जैसे बोला relationship वाली है second assignment आपकी mission statement लिखने वाली है उसके ही आगे इन पार्ट से एक health है एक relationship है और एक आपका प्रोफेशनल लाइए उसके तीन पार्ट जी आपने क्या achievement करनी चाहते हो आप साल के अंट कर से तीसरे वाली अलग से एक वह समाइल वाली तो आपने पूरा दिन स्माइल करते रहना है और अभी सबसे पहले जो काम आपने करना है तो आपने पूरा दिन जो है जो भी आपको मिलेंगे उनकी दरफ स्माइल करते रहना है और फिर एक जो है अपने मेसेजिस वाला काम भी अभी से करना स्टार्ट जाना तरह यह वह राइट साइड में पेन हो रहा है तो वह किसी कई डंका पेन हो सकता है वह एक तो मस्कूलर पेन होता है आपके कोई मसल स्ट्रेच होई हो सकती है कई बार सोते वक्ते या कुछ हो जाता है उसका कारण हो सकता है इसलिए अभी ऐसे नहीं पताया जा सकता कि वह कौन सा पेन है आपका आप यह कर सकते हो अगर पेन किलर लेने से सिंपल मसल रिलेक्सेंट आप एक बार यूद कर लीजिए जिसके पीछे तो सर्टी क्रीज हो जाता है सर पेन नीए वो कब से रह रह रहा है आपका पेन कितना दम श्यासाथ मेंना हो गया सए श्यासाथ मेने हो गया एक बार आप टेस्ट कर वा लीजिए उनको भी दिखा सकते हूं गैस्ट्रींटरिस पर न वह पारी फूड पाइप होती है यहां कोई दिककत होती है है उसके कारण ये होता है ये सब्सक्राइब mármite करनी निगे 7-6 बॉल नहीं सकते बेसे होगा नहीं हाट का पेन खाफी ज़्यादा मतलब सीवियर होते है एकदम से होते है ऐसे रहता इनिए कि थोड़ा थोड़ा हर टाइम रहे यसे नहीं चलता वेसे अपका वो गेस्ट्र इंटर्स्रीनल ओगा पेट से रिलेक्टिड होगा ठीक है सर्थ थेंक्यू सर्थ थेंक्यू यह से कंप्लीट कंटलेशन होगा अगे मिनाथशी जिनने भी सारी वो लिख दियाँ सुमाइल वीजन राइटिंग ओन है रिलेशनिशिप एड शक्सेस वैसे भी किसी को विश्ट निकीये है ओके तो थेंक्यू बड़ा आपके थेंक्स एवर्रीवन फोर पाटिस्पेशन आयुष्मान रकेश पार्थ अनमोल श्रूति शर्मा जी वीना रावत मीनाक्षी बिज्यो लक्षमी प्रस्थना श्रीकांत अबानी जी एंड शिवतोष पांडे जी थैंक यू अपने ग्रूप्स में डालना है कि आपने ये कैसे आपकी जो असाइनमेंट्स नहीं ती नो उस पर आपने कैसे काम किया ओके जी थैंक यू हैपी निव यह टू आल मिलते हैं कल शाम को साथ बजे ग्रूप्स में और फिर कल सुबा सादे पांच बजे जूम पर ओके जी अवा गुड़ दे थैंक यू